अले स्टेंट मैं अनुभवराज लेकर आये हूँ आज आपके लिए एक बीग अपडेट जो 19 अगस्त के दिन एस्टेट बोर्ड बिहार की तरफ से क्या कुछ निर्ने लिया गया एक्जामनेशन की रिगार्डिंग और 1-5 स्मिस्टर के पर्मोसन की रिगार्डिंग बैकलोग वाले छातर जो कैरी फेफर जिनका है बैकलोग है उनके लिए क्या कुछ एक्जामनेशन की प्रॉसस किये जा रहे हैं उस पर साड़ी चर्चा करेंगे हम पुड़ी इस वीडिय मैं नहीं समस्ताओं कि हैं पूरी आप वीडियो हमारी देख लेंगे तो आज पहला सबसे पहला चर्चा हम करेंगे इसमेस्टर एक्जाम पर तो आपके स्क्रीन पर जो दीख रहा है जो एथावत पूर्व की ही कोस्चन से उसमें 19 अगस्त 21 क्या है SBT विहार का अपडेट सिक्स सेमेस्टर का कब से होगा एक्जाम येर बैक एवं बैकलोग वाले शात्रों का कब से होगा एक्जाम और 1-5 सेमेस्टर परमोट का कब तक आएगा नोटिस ये चार महतपुर्न सवाल जो हैं बच्चों को चल रहा है तो आज की अब सबसे बरी अपडेट पहले अनुमती से बा सरकार की अनुमती से AICTE को आज एक मेल पत्र भेजा गया है मेल क्या गया है चिठी भेजी गई हैं जिसमें ये मांगा गया है कि 1-5 सेमेस्टर के बच्चों को कोविड के ध्यान में रखते हुए हम परमोट करना चाह रहे हैं जिदि आपकी इसमें कोई सी प्रकार की दिक्कते हैं तो आपने टिपनी को लिखें या अनुमती है तो परमिशन को ग्रांट करें तो मैं समझ रहा हूं जाता कि AICT पहले भी गैडलेंस जाड़ी कर या क्लियर कर रखा है कि UGC की गैडलेंस के अकौर्डिंग जो भी कोई State Board of Technical Education या इंस्टिशन जो भ प्रमोशन की रूल में चेंजिंग भी आएगा जहां तक मैं समझ पा रहा हूं पिछले बार प्रिभियस मार्स रिकॉर्ड के कार्डिंग मार्स दिया गया था इस बार सुन जो मैं सुन पा रहा हूं वहां कि पताधिकारियों की बिचार को या जो भी इंटरनल कॉलेज के म अनुमती मिल जाएगा तब जाकर के इसके परक्रिया में लोग लगेंगे कि कैसे बच्चों को मार्स को यह फाइंड आउट करकी दिया जाए जिससे की बच्चों को कोई दिक्कत नहीं हो तो यह बाद की प्रोसेस हैं पहले तो परमोट की परक्रिया के लिए अनुमती हो जाएं आप लोग की परमोशन के लिए चित्थी जारी हो जाएं उसी के एकॉर्डिंग आपके परिच्छा फॉर्म भरने का फीवी निड़धारीत होगा और उसी के एकॉर्डिंग कब से फॉर्म भरने की परक्रिया फोटल वेगरा ओन होगा सारे चीजें तो आज यह इस पर हमने एक सर्वे रिपोर्ट मांगा था पिछले वीडियो में बच्चों से कॉमेंट के माध्यम से कि आप हमें यह अपनी जो वीडियो देख रहे हैं इसमें आप कॉमेंट सेक्षन में जाके अपनी वीचार को निश्चीत रुप से ब्यक्त करें जिसमें यह जरूर अनुमती नहीं मिलने कारण जब रद कर दिया गया तो कम से कम यह होना चाहिए कि 20 सितंबर के बाद एक्जामनेशन हो उसी के अधारपड मैंने पूर्व की वीडियो में बताया था कि अब लगभा का जो है से फस्ट वीक आप अक्टूबर से पहले एक्जामनेशन नहीं ह लिखा अपनी वीचार के अनुसार से कुछ लोग एक सितंबर से भी चाह रहे थे कुछ लोग 10 सितंबर से चाह रहे हैं कुछ लोग 15 सितंबर से चाह रहे हैं कुछ लोग पूर्व का जो डेट था उसी पे चाह रहा है एक्जामनेशन लेकिन मास संख्या में बच्चों का था कि नहीं 25 सितमर से एकजाम हो कुछ भाफ फस्ट वीक अपक्ट्यूबर का भी डिमांड कर रहे थे कुछ बच्चे दुर्गा पुजा के बाद दसाहरा के बाद डिमांड कर रहे थे तो बच्चों में विभीन परकार की बिश्वता हैं लुदान उकुल सबी रह रहे हैं तो इसी स्थिति को ध्यान में रखते हुए, आज हमने अपने तरब से State Board में पहुँच कर, मैं कड़ी बाड़ा एक वज़े के आसपास हमने इस चीजों को पुखता से रखा, कि बच्चे की ये देख लीजिए feedback हैं, और बच्चे ये चाह रहे हैं, तो उन लोगों ने भी consider क करने की बात कहीं हैं, लेकिन ये ज्यादा संभामना बन रहा है कि 25 सितंबर के आसपास आपकी examination स्टार्ट हो जाएंगे, दो दिन आगे, चार दिन पीछे ये ही रहेगा, एक्जेक्ट मैं डेट क्लियर नहीं बोलूँगा, क्योंकि वो कुछ already सरकार की जो policies हैं, वो बहुत सरा चीज मैं के लिए डिस्क्लोज नहीं कर सकता हूं, एक्जेक्ट कभी मैं नहीं बता पाऊंगा, so students, ये अब आप लोग जो six semester के बच्चे हैं, या carry backlog बाले बच्चे हैं, वो आज से एकदम serious mode में आप अपनी तयारी में लग जाईए, अब आपकी examination सर पे हैं, आप अब सर के YouTube वीडियो देखनी की जरूत भी नहीं है, क्रिप्या आप तयारी में रहेंगे, क्योंकि आप जितने अच्छी तयारी करेंगे, और अपनी तयारी बहतर करेंगे, तभी आप वहाँ copy पर लिख पाएंगे, तभी आपको बहतर मार्क्स मिल पाएगा, तो इसके लिए आ आपको तयार होना होगा, तो आज से प्यारे बचे जो भी हमारी वीडियो इसको देख रहे हैं, आप से हमारी शंबाद हैं, शंदेश हैं, कि आप अभी से seriously लग जाईए अपनी पेपर की तयारी में, और बहतर से बहतर मार्क्स प्राप्त करेंगे, खास करके जो बिहार मे हैं, रुजगार अभी जो दी जारी है, बटी से के माध्यम से मार्क्स विश्चिश बाहली प्रॉसेस हैं, उसमें आपकी मार्क्स बहुत इंप्रेंट हैं, और 6 सेमेस्टर की मार्क्स बहुत ही जादा महत्पूर्ण हैं, क्योंकि 100% जो आप मार्क्स प्राप्त करते हैं, इसमें किसी परगारी कोई कटावती नहीं होता है, और 100% मार्क्स आप एड है, तो इसलिए ये मार्क्स आपके लिए बहुत ही मातपूर्ण है, तो आप अच्छे से तैयारी करिए अपने पेपर को, जो जो पेपर में दिखते हैं, उसको आप क्लियर करते जाएं और उस ए के लिए कदम आगे बढ़ करके मदद करें, जो हम डिजर्व करते हैं, जो इतना हम सक्षम है, निश्ची तरुप से आपके लिए साथ है, तो आज क्लियर हो गया, क्यों आज की जो प्रकडिया है, उसमें AI City को आज चिठी भेज दी गई है, मेल के माध्यम से, और अनमती आ जाएगा, तो एक चीज और बोलना चाहेंगे, अब कोई चिठी तीन दिन तक आपको जनकारी नोटीस वेगरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि कल 20 अगस्त सुक्रभार दिन मुहर्रम का परमुकरर हैं, तो उस दिन आपका कोई नोटीस जाड़ी नहीं हुआ, क्योंकि सरकारी और सनी बार 21 तारीक है और रभी बार 22 तारीक है, तो सनी बार और रभी बार दो दिन आप क्या सचिवाले बंद रहता है, बिहार सरकार के सेकरेटरियर बंद होता है, तो ये दो दिन भी चिठी नहीं आएगा, तो जो भी अब कुछ न्यू अपडेट डिसीजन आएगा, या जो भी जबाब आएगा या जो भी नोटीस आएगा मंडे 23 तारीको 24 तारीको और एक चीज और बता दें परिछा पर ही एक डिसीजन और फशा हुआ है वो है 25 अगस्त के आपदा परवंधन विभाग की मिटिंग आपदा परवंधन विभाग 25 अगस्त के मिटिंग का देट मुकररण किया है और उस दिन मेजर निरने होना है कि एकजामनेशन कब करानी की अनुमती आपदा परवंधन दे रही है क्योंकि पिछले बार भी जो एकजामनेशन रद की है वो आपदा परवंधन के हस्ताचेप स से रद हुई है तरफ से रद नहीं हुआ है जिस पर मैंने बोला था तो क्या बच्चे ने या क्या लोगों ने क्या संस्थान के सिच्छकों ने मुझे कहा कि अभी तो जो है बार तो वही 20 सितंबर तक थोड़े रहेगा ऐसे नहीं सच्छाई में बताया था उस समय भी अगवा है कि कितनी भयावा इस्तिती है इस बार फ्लड का खास करका तो प्यारे बचे 25 अगस्त का एक मेजर मिटिंग में डिसाइड हो जाएगा कि एक्जेक्ट इक्जामनेशन की डेट कब आना है क्योंकि आप दा प्रवंधन की जो मिटिंग 25 का है हो सकता है उससे पहले भी कुछ निरने आजा या ओर्डर दे दें तो अलग बात लेकिन हम समझ रहे हैं कि एक्जामनेशन की नोटीस जो है सिक्ट सेमेस्टर वालों को 25 अगस्त से पहले अब नहीं लगड़ा है कि आएगा लेकिन हाँ परमोट वाली की नोटीस जो है हो सकता है मंड़े को आ जा मतलब 23, 24, 25 में कभी भी आपकी चिठी जारी हो शक्ती है जैसे ही AICT का approval मिल जाता है State Board को तो मैं समस्ता हूं कि आज आज आपकी जितने सारे प्रस्ण जो मैंने आप अपने स्कीन पर देख रखा है वही चार प्रस्ण है जो कि मैं पिछले बार भी वीडियो में दिया था तो लगभग आप लोगों की शारी प्रस्णों का जबाब और डॉट क्लियर हो गया होगा तो मैं समस्ता हूं कि अब जदी कोई डॉट है कि नहीं को लगता हो कि प्रस्ण है तो आप बहुत ही महत्पुर्ण समझते हो प्रस्ण इतनी चीज़ें बताने के बाद तो निश् प्रस्ण करते हैं को मतलब नहीं रहा जाता है यह क्लियर है जदी आप और एक चीजा और मैंने बताया आपको ध्यान रखिएगा कटप डेट एक्जामनेशन का कि आपको 25 के आसपास इक्जामा स्टार्ट होने जा रहा है लगभग मान के चलिए लगभग मान करके चलिए लेकिन उसमें आगे पीछे जदी होता है तो आर भी हमरी कोशिस हैं कि बच्चों को जो आया है बीचार उसमें भी हम रख रहे हैं परमुकता से अपनी बात को कि बच्चे की हीत को धियान में रखते हुए एक टाइम रखा जाए क्योंकि आप डेट एक महिना भी टाइम न